दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दे ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों ममता के गढ़ में पीएम की हुंकार, कहा गालियों और धमकियों से नहीं डरेगा मोदी, 2019 में होगा दीदी का पत्ता साफ। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पश्चिम बंगाल के बसीरहाट में जनसभा को संबोधित किया। प्रधानमंत्री मोदी ने अपने संबोधन के शुरू में ही कहा, मैं भाजपा के और पश्चिम बंगाल में उन साथियों के परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त करता हूं जिसकी पिछले कुछ दिनों में टीएमसी के गुंडे ने हत्या कर दी। जो घायल है उनको मैं जल्द स्वस्थ होने की कामना करता हूं। लोकतंत्र के लिए आपका ये बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा है कि पश्चिम बंगाल के गणतंत्र को फिर से स्थापित करने के लिए आपका फैसला, इच्छा शक्ति पूरा देश बड़े आदर के साथ देख रहा है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि दीदी के गुंडे गोलियों और बम लेकर के विनाश करने पर उतर गए हैं, लेकिन लोकतंत्र के प्रति श्रद्धा को लेकर के बंगाल के मेरे भाई बहन डटकर खड़े हैं। आपका सही फैसला, आपका यही जोश ममता दीदी के उस अत्याचारी सत्ता को एक न एक दिन जड़ से जरूर उखाड़ देगा। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि दीदी सत्ता तो सेवा का माध्यम है, आप सत्ता और जनता को अपना गुलाम समझने की भूल कर रही हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि दीदी जनता को धोखा आप दो, चिटफंड के नाम पर गरीबों का पैसा लूटो, भ्रष्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठो, और जब पश्चिम बंगाल की जनता आपसे हिसाब मांगे तो आप गालियां देकर के उतर आई, हिंसा और आगजनी करने लगी। प्रधानमंत्री मोदी ने पूछा है कि क्या लगता है आपको कि आपकी गालियों और धमकियों से मोदी डर जाएगा? वहीं इसके अलावा मोदी के मंच पर पूर्ण बहुमत का दावा ठोकते हुए उन्होंने कहा है कि दीदी आपके बौखलाहट और बंगाल का जन समर्थन देखकर मैं आपसे कह रहा हूं कि अब बंगाल हमेशा पूर्ण बहुमत से आगे 300 सीटें पार करके जरूर आएगा। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि बंगाल में भाजपा नेताओं की रैली नहीं करने दी जा रही है, वोटरों को वोट नहीं दिया जा रहा है, उम्मीदवारों पर हमले किए जा रहे हैं। अब तक कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस के प्रपोत्र को भी अपने गुंडों ने नहीं छोड़ा। उन्होंने कहा है कि ममता दीदी आपकी ही परछाई से डर रही है, 2019 में उसका पत्ता साफ होने जा रहा है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक के बाद अपने ही सपूतों पर सवाल उठाने वाली दीदी को सबक सिखाना बहुत जरूरी है। देश के हित के खिलाफ जाकर के पाकिस्तान के सुर में सुर मिला करने वाली दीदी सबक सिखाना बहुत जरूरी है। उन्होंने कहा है कि ममता दीदी मत भूलिए कि यह इक्कीसवीं सदी का भारत है। अगर पश्चिम बंगाल की जनता आपको सातवें आसमान पर बिठा सकती है तो वही जनता आपको वापस जमीन पर भी गिरा सकती है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, ईरान ने बंद किया ये रास्ता तो पूरी दुनिया में मच जाएगा तेल के लिए हाहाकार। जी हाँ दोस्तों, ईरान और अमेरिका के बीच तनाव बढ़ता ही जा रहा है। हाल ही में सऊदी अरब ने अपने दो तेल टैंकरों को निशाना बनाने की बात कही है। संयुक्त अरब अमीरात ने भी अपने जहाजों पर हमले का दावा किया है। जाहिर है दोनों देशों का इशारा ईरान की तरफ है, लेकिन ईरान इस बात के सिरे से नकार रहा है। अमेरिका और ईरान के बीच इससे पहले भी जब जब तनाव बढ़ा है तब तब फारस की खाड़ी में गंभीर परिणाम हुए हैं, जिसका असर पूरी दुनिया में देखा गया है। ईरान पहले से ही यह लगातार चेतावनी दे रहा है कि अमेरिका के साथ सैन्य तनाव बढ़ा तो वह दुनिया के सबसे महत्वपूर्ण तेल धमकी कहे जाने वाले हार्मुज जलडमरूमध्य को बंद कर देगा।
जी हाँ दोस्तों,
दोस्तों आपको बता दें कि हार्मुज जलडमरूमध्य पर ईरान बार बार इसीलिए दम भरता है क्योंकि यह एक ऐसी जगह है जो पूरी दुनिया के तेल व्यापार पर असर डालती है। यदि ईरान हार्मुज जलडमरूमध्य को बंद कर देगा तो तेल के लिए दुनिया भर में हाहाकार मच जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ऐसा इसीलिए कहा जाता है क्योंकि Saudi Arab, Iran, UAE, Kuwait, Qatar और ईरान का ज्यादा तेल का निर्यात हार्मुज जलडमरूमध्य के जरिए होता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ कम से कम 15 बिलियन बैरल प्रतिदिन तेल की सप्लाई होती है और यदि यह बंद हो गया तो यूएई, यूके समेत कई देशों में तेल की किल्लत हो जाएगी, तेल के दाम बढ़ जाएंगे, साथ ही साथ खाड़ी में देशों के हालात भी बिगड़ जाएंगे और संघर्ष की स्थिति पैदा हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, गौतम गंभीर ने बताई भारत की वर्ल्ड कप की सबसे बड़ी कमी। जी हाँ दोस्तों, क्रिकेट से राजनीति में आए गौतम गंभीर का मानना है कि क्रिकेट विश्व कप टीम में एक तेज गेंदबाज की कमी है। दो बार के विश्व विजेता भारत टीम 5 जून को साउथम्पटन में दक्षिण अफ्रीका से पहला मैच खेलेगी। गंभीर ने कहा है कि मुझे लगता है कि भारतीय टीम में एक और तेज गेंदबाज की जरूरत है। जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी और भुवनेश्वर कुमार को और सहयोग चाहिए। आप कह सकते हैं कि हरफन मौला, हार्दिक पटेल और विजय शंकर की कमी कर सकते हैं, लेकिन मैं आश्वस्त नहीं हूं। आखिर में टीम संयोग सही रखना अहम है। तो कप विजेता बल्लेबाज ने सीएस क्रिकेट रेटिंग अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2019 में अपने संबोधन में कहा है कि गौतम गंभीर पूर्वी दिल्ली सीट से भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं। विश्व कप के बारे में उन्होंने कहा है कि यह अच्छा टूर्नामेंट होगा क्योंकि सभी टीमें एक दूसरे से खेलेंगे। इस प्रारूप से हमें सभी विश्व चैंपियन मिलेगा और मुझे लगता है कि आईसीसी को आगे सभी यही प्रारूप करना चाहिए। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, योगी ने दिया लोहिया की भविष्यवाणी का हवाला, कहा 25 वर्षों तक पीएम रहेंगे नरेंद्र मोदी। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2019 का सियासी रण अपने अंतिम दौर में पहुंच चुका है। 19 मई को सातवें चरण के आठ राज्यों की उनसठ सीटों पर मतदान होना है। इस सब के पीछे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक इंटरव्यू में कहा है कि भारत में समाजवाद से प्रेरित रहे राम मनोहर लोहिया ने बहुत पहले सुझाव दे दिया था कि देश में वही शासन कर पाएगा जो गरीबों के लिए काम करेगा। जी हाँ दोस्तों, योगी ने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी ने गरीबों के केंद्र में रह करके उनके शौचालय और ईंधन उपलब्ध कराने वाली योजना बनाई। इसी वजह से पीएम देश आने वाले कई वर्षों तक देश की चलाने के लिए तैयार हैं। इसके साथ ही दावा किया है कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी 80 में से चौहत्तर लोकसभा सीटों पर जीत हासिल करेगी।
योगी ने
जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा है कि समाजवादी नेता लोहिया ने संसद में पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी से कहा था कि यह देश गांव का देश है, जो पीएम इस देश के गरीब व्यक्ति के घर में शौचालय और उसकी ईंधन की जरूरतों को पूरा करेगा वह कम से कम 25 वर्षों तक शासन करेगा। योगी ने कहा है कि लोहिया का सपना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूरा किया है और बीजेपी 2019 में चुनाव के बाद स्पष्ट बहुमत से सरकार बनाएगी। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा है कि यह बात 1966 की थी, लेकिन इसका सपना अब पूरा हो रहा है। उन्होंने कहा है कि लोहिया के नाम पर इस देश में कई लोगों की राजनीति चल रही है, लेकिन इसके सपने प्रधानमंत्री मोदी ही पूरा करेंगे।
योगी
योगी ने कहा है कि यह चुनाव उस सभी पूर्वानुमान को चकनाचूर कर देगा जो जाति, धर्म, क्षेत्र और वोट बैंक के आधार पर चक्कर लगा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि मोदी सरकार ने डेढ़ करोड़ लोगों को आवास, चार करोड़ लोगों को बिजली कनेक्शन और सात करोड़ महिलाओं को मुफ्त रसोई कनेक्शन दिया है। बीते पांच वर्ष में दस करोड़ शौचालय, साढ़े बारह करोड़ किसानों को किसान सम्मान निधि योजना के तहत सहायता, पंद्रह करोड़ युवाओं को मुद्रा योजना और सैंतीस करोड़ जनधन खाते खोले गए। उन्होंने कहा है कि ये आंकड़े हैं जो जाति, धर्म और वोट के नाम पर आधारित नहीं है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, सोनिया गांधी के इस दाव से प्रधानमंत्री नहीं बन पाएंगे मोदी। 2004 में भी इसी दाव से मिली थी सफलता। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2019 के लिए आखिरी चरण के मतदान से पहले यूपीए चेयरमैन सोनिया गांधी एक्टिव हो गई हैं। नरेंद्र मोदी दोबारा प्रधानमंत्री न बन पाए, इसके लिए सोनिया गांधी के मतदान खत्म होने से पहले ही दाव चलना शुरू कर दिया है। दरअसल सोनिया गांधी ने चुनाव के रिजल्ट से पहले ही विपक्षी की सारी पार्टियों को एकजुट करने की कवायद शुरू कर दी है। यूपीए चेयरपर्सन के विपक्षी दलों के प्रमुख नेताओं को फोन करके कहा है कि 22, 23 और 24 मई को दिल्ली में रहिए। मतलब साफ है कि नतीजों से पहले ही सोनिया गांधी विपक्ष के नेताओं को बैठक करके खुद उनके कंधों पर जिम्मेवारी ले रही हैं। 2004 में सोनिया गांधी ने भी इसी तरीके से कवायद कर यूपीए एक की सरकार बनाई थी। इस बैठक के माध्यम से कांग्रेस और सोनिया गांधी साफ संदेश देने की कोशिश करेगी कि भले ही यूपीए की पार्टियों का प्री पोल गठजोड़ न हो पाए, लेकिन मोदी के खिलाफ सब एकजुट खड़े हों। और सोनिया गांधी क्षेत्रीय पार्टियों को संदेश देना चाहती हैं कि एक दल ही की बजाय गठबंधन की सरकार बनाने का न्योता मिलना चाहिए। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव का रिजल्ट 23 मई को आएगा। अगर इसमें एनडीए की बहुमत नहीं मिलता है तो देश की राजनीति की दिशा बदल जाएगी। इसीलिए यूपीए अध्यक्ष सोनिया गांधी पूरी तरीके से सक्रिय हो गई हैं। आंध्र प्रदेश के सीएम चंद्रबाबू नायडू ने भी पिछले दिनों कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी से मुलाकात की थी।
दोनों ने दिल्ली के विपक्षी दलों को 21 मई को मीटिंग करने की आयोजना बना रहे हैं। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, प्रधानमंत्री मोदी ने साधा निशाना, बंगाल में सब कुछ नष्ट करने पर उतारू है ममता बनर्जी। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि ममता बनर्जी सरकार पश्चिम बंगाल में सब कुछ नष्ट करने पर उतारू हो गई है और लोगों का दृढ़ विश्वास और साहस इस अत्याचारी शासक को हटाना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि पूरे देश ने देखा है कि किस तरीके से बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह के रोड शो पर तृणमूल कांग्रेस के गुंडों ने हमला किया। देश पश्चिम बंगाल के चुनाव परिणाम को उत्साह से देख रहा है। पीएम ने कहा है कि कोलकाता में शाह के रोड शो पर हमला तब किया गया जब बनर्जी ने इस बात पर जोर दिया कि तृणमूल कांग्रेस बीजेपी में बदल जाएगी। उन्होंने 24 परगना जिले में भारत बांग्लादेश सीमा पर स्थित एक चुनावी रैली में कहा, ममता दीदी के गुंडे बंदूक और बम के विनाश पर उतारू हैं। उनकी सरकार राज्य में सब कुछ नष्ट करने पर तुली हुई है। लोगों का दृढ़ विश्वास और साहस इस अत्याचारी शासक को हटाना है। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने कहा है कि दीदी पश्चिम बंगाल में बीजेपी की बढ़त से भयभीत हैं और राज्य के लोगों ने मुख्यमंत्री बना करके उन्हें सम्मान दिया है, लेकिन सत्ता के नशे में चूर ममता बनर्जी लोकतंत्र का गला घोट रही हैं।